जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel में। दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट हो चुका है तो सभी लोग लाइव आ जाएंगे। वीडियो को लाइक करना है और शेयर भी करना है, ठीक है। जो भी साथी अभी तक WhatsApp ग्रुप से नहीं जुड़े हैं वो प्लीज़ WhatsApp ग्रुप से जुड़ जाएं और वीडियो को सभी को लाइक जरूर करना है, ठीक है। और ये WhatsApp नंबर दिया है तो WhatsApp से जुड़ जाना है। टेलीग्राम ग्रुप में आपको MPTET सर्च कर लेना है, MPTET, ठीक है। या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम की लिंक दी है तो आप टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। और स्टार्ट करेंगे आज का ये वीडियो पर्यावरण अध्ययन में। दोस्तों आज हम महत्वपूर्ण प्रश्नों का यहाँ पर फिर से पढ़ने वाले हैं ना। सब्सक्राइब कर लेना वीडियो को और बेल आइकन को जरूर दबाना है, बेल आइकन को। स्टार्ट करेंगे आज का ये वीडियो। दोस्तों आज मैंने सोचा कि थोड़ा लाइव चला के देखते हैं क्या थोड़ा सा है ना, स्वास्थ्य मेरा थोड़ा सा ठीक नहीं था, आज थोड़ा ठीक है। फिर पढ़ते हैं अपन। पहला जो आज का आपका पहला प्रश्न है कि फासिल राष्ट्रीय उद्यान स्थित है तो कहाँ पर स्थित है? आपको फासिल राष्ट्रीय उद्यान बताना ये कहाँ पर स्थित है दोस्तों। ये मध्य प्रदेश का, मैं आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है, सबसे छोटा, ठीक है। मध्य प्रदेश का पहला जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान भी है, है ना, और ये सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान भी है। अब हमें बताना है कि ये है कहाँ पर, ये चीज़ बतानी है। डिंडोरी में स्थित है, मंडला में है, उमरिया में है या फिर धार में है। तो ये चार प्रश्न है दोस्तों। और फासिल राष्ट्रीय उद्यान हमेशा पूछा जाता है। और दोस्तों ये कहाँ पर है? ये आपका बिल्कुल सही आंसर होगा डिंडोरी में, ठीक है। डिंडोरी यानी कि आपका जो एक नंबर है दोस्तों वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। एक नंबर डिंडोरी में है। और ये जो डिंडोरी है ये कौन से संभाग में आता है? ये शहडोल संभाग में आता है, शहडोल संभाग में, इसको भी याद रखेंगे, ठीक है। और ये फासिल राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश का सबसे छोटा है और ये प्रथम जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान भी मध्य प्रदेश का है। इतनी चीजें आपको याद रखनी है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पर एक स्थान है कौन सा? घोघबा। घोघबा, ये घोघबा जो है ये मेन माना जाता है दोस्तों, है ना। और यहाँ पर क्या है? पौधों के जीवाश्म मिले हैं, पौधों के बहुत प्राचीन जीवाश्म मिले हैं इस डिंडोरी के फासिल राष्ट्रीय उद्यान में, ठीक है। अब ये इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? तो ये क्वेश्चन भी आपसे बनेगा, जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब हुई? 1968 में हुई, ठीक है। लेकिन इतना डीप नहीं पूछा जाएगा आपसे, फिर भी आपको जानना जरूरी है। तो ये चीज याद रखनी है। और ये आपका डिंडोरी है, इसको याद रखेंगे, ठीक है, डिंडोरी, है ना। अब आपको बताना है दोस्तों कि दुर्लभ सफेद बाघों के लिए प्रसिद्ध है तो कौन सा है? सभी लोग बताएंगे। प्रश्न क्रमांक टू का उत्तर हमें बताना है। दुर्लभ सफेद बाघों के लिए प्रसिद्ध है तो कौन सा है?
ये सफेद बाघों के लिए प्रसिद्ध माना जाता है तो कौन सा माना जाता है? नंदनकानन माना जाता है, बांधवगढ़, दोनों या फिर कोई नहीं। सफेद बाघों के लिए आपको बताना है और सफेद बाघों के लिए जाना जाता है कौन सा? कौन सा जाना जाता है दोस्तों? आपको पता होगा कि ये जो नंदनकानन है ये भी जाना जाता है और ये बांधवगढ़ भी जाना जाता है, है ना, दोनों जाने जाते हैं। नंदनकानन ये कहाँ पर है? ये उड़ीसा में है नंदनकानन, ये सफेद बाघों के लिए जाना जाता है। और बांधवगढ़ ये मध्य प्रदेश के रीवा में है, ये भी जाना जाता है। अब दोस्तों आपका उत्तर क्या हो जाएगा? विकल्प नंबर सी, यानी कि दोनों हो जाएगा, ठीक है, दोनों सही होगा, नंदनकानन भी और बांधवगढ़ भी, ठीक है। अब आपसे पूछा जाएगा कि नंदनकानन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है जो सफेद बाघों के लिए जाना जाता है, तो आप बता देना उड़ीसा। और बांधवगढ़ कहाँ पर है जो सफेद बाघों के लिए जाना जाता है, तो ये बता देना रीवा। अब दूसरा क्वेश्चन एक और बन जाता है, कौन सा बन जाता है कि एक बनता है आपका कि मध्य प्रदेश में सफेद बाघ किस राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं, आप बता दोगे बांधवगढ़ में, ठीक है, बिल्कुल बता दिया। अब सफेद शेरों की भूमि किसे कहा जाता है, तो सफेद शेरों की भूमि कहा जाता है रीवा को, ये याद रख लेना, ठीक है। लेकिन अगर पूछा जाए कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है, तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान आपका कहाँ पर हो जाएगा दोस्तों? बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान होगा कहाँ पर? उमरिया में। ये मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश के उमरिया में दोस्तों क्या है अपना बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है। और ये नंदनकानन कहाँ पर है? उड़ीसा में है। इतनी चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है दोस्तों। एक चीज है उड़ीसा में एक कटक है, कटक, कटक चावल अनुसंधान केंद्र के लिए जाना जाता है, ठीक है। उड़ीसा में एक और क्वेश्चन बनता है कि जो है हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? हीराकुंड बांध तो ये उड़ीसा की महानदी पर बना है, है ना। और एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि उड़ीसा का शोक किसे कहा जाता है, तो उड़ीसा का शोक कहा जाता है महानदी को, ये भी आपको याद रख लेना है, ठीक है। अब ये महानदी कहाँ से निकलती है, तो ये महानदी निकलती है दोस्तों आपकी छत्तीसगढ़ की, यहाँ से धमतरी से निकलती है। कहाँ से? धमतरी से निकलती है, ये भी आपको याद रख लेना है, धमतरी, छत्तीसगढ़ के धमतरी से, ठीक है। तो ये बांधवगढ़ के बारे में इतनी चीजें आपको याद रख लेना है, ठीक है, है ना। हाँ ठीक है, ललिता जी, शिवानी जी। अब हमें बताना भारत में बाघ परियोजना का शुभारंभ हुआ तो कब हुआ? प्रश्न क्रमांक तीन में हमें चयन करना है। भारत में बाघ परियोजना का शुभारंभ कब हुआ? उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस।
या फिर 1975 में। भारत में बताना है दोस्तों बाघ परियोजना यानी कि टाइगर प्रोजेक्ट, जिसे आप टाइगर प्रोजेक्ट बोलते हो, ठीक है। टाइगर के संरक्षण के लिए ये प्रोजेक्ट चलाया गया, यानी कि इनका संरक्षण किया जाना था, ठीक है। अब आपको पता होनी चाहिए कि ये जो भारत में बाघ परियोजना का शुभारंभ हुआ था ये कब हुआ था, ठीक है। एक क्वेश्चन आपका ऐसा बनेगा, आपने बता दिया कि सर 1973 में, ठीक है, बाघ परियोजना का शुभारंभ हुआ 1973 में, ये चीज तो आपको पता हो गई। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों कि विश्व बाघ दिवस कब मनाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस या फिर विश्व बाघ दिवस कब मनाते हैं। तब आप विश्व बाघ दिवस कब मनाते हैं ये कमेंट में लिखें फटाक से। और साथ ही आपको पता है कि ये जो भारत में बाघ परियोजना प्रारंभ हुई थी ये किस राष्ट्रीय उद्यान से हुई थी, ये चीज भी आपको पता होनी चाहिए। तो दोस्तों उत्तराखंड में एक राष्ट्रीय उद्यान है, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है ना, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है। इसी जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान से इसका क्या हुआ था, शुभारंभ हुआ था। ये चीज भी आपको याद रखनी है टाइगर प्रोजेक्ट की। बिल्कुल सही है अरविंद जी, 29 जुलाई को हम विश्व बाघ दिवस या अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाते हैं, है ना, ये सभी को पता है। भारत में इस बाघ टाइगर प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान से, ठीक है। अभी जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है, ये चीज भी आपको याद रखनी है, ठीक है। अब दोस्तों इस जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था, ये क्वेश्चन भी आपसे हमेशा पूछा जाता है। तो पूर्व में जाना जाता था हैली के नाम से, ठीक है। अभी जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? उत्तराखंड में है। तो उत्तराखंड से संबंधित दो तीन क्वेश्चन और आपके बनते हैं। एक तो बनता है कौन सा, एक बनता है कि वन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है, आप बता देते हो कहाँ पर है, देहरादून में है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आपका बन जाता है दोस्तों उत्तराखंड से संबंधित कि वन्य प्राणी अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है, तब भी आप बता देना कहाँ पर है, ये भी आपका देहरादून में है, ठीक है। दोस्तों तीसरा आपका बनता है चिपको आंदोलन संबंधित है, तो ये भी आपका उत्तराखंड से संबंधित है, ठीक है। तो उत्तराखंड से संबंधित ये पांच छह प्रश्न आपके बनेंगे जो सभी लोगों को याद रखना है, ठीक है। हैली के नाम से जाना जाता था, है ना, उत्तराखंड में, बिल्कुल सही है। तो अधिकांश लोगों ने बिल्कुल सही बता दिए दोस्तों। और यहाँ पर भारत में बाघ परियोजना का शुभारंभ 1973 से हुआ, ठीक है, तिहत्तर, ये चीज आपको याद रखनी है। फिर आगे बढ़ते हैं दोस्तों अपन, अगला क्वेश्चन है कि भारत का कौन सा राज्य टाइगर राज्य कहलाता है। अब ये प्रश्न चौथा है और दोस्तों ये चीज भी आपको बतानी है।
कि टाइगर, जो आपको पता है कि टाइगर सर्वाधिक कहाँ पर है? बोले सर मध्य प्रदेश में सर्वाधिक टाइगर हैं, बिल्कुल सही है, है ना। तो टाइगर राज्य जो कहलाता है वो कौन सा कहलाता है? मध्य प्रदेश कहलाता है, ठीक है। आपने बिल्कुल सही आंसर बताया, टाइगर राज मध्य प्रदेश को कहा जाता है। लेकिन दोस्तों मध्य प्रदेश को और कुछ भी कहा जाता है, बोले सर, है ना, जो आपके पर्यावरण से संबंधित है। देखो कौन कौन से हैं। सबसे पहले तो मध्य प्रदेश को सोयाबीन स्टेट कहा जाता है। क्यों कहा जाता है सोयाबीन स्टेट? सोयाबीन स्टेट इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर सोयाबीन की फसल होती है, ठीक है। ये आपको बिल्कुल सही है। अपेक्को आंदोलन तिरासी कर्नाटक, बिल्कुल सही है। सोयाबीन तो आपको पता है। अब दोस्तों सोयाबीन की अधिकता के कारण मध्य प्रदेश को सोयाबीन स्टेट कहा जाता है, ठीक है। अब सोयाबीन की जब बात हुई है दोस्तों तो सोयाबीन के बारे में भी एक चीज याद रखना है, है ना। सोयाबीन का जो अनुसंधान केंद्र है वो कहाँ पर है? सोयाबीन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? तो ये इंदौर में है, आपकी कृषि से संबंधित है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रख लेना है। इंदौर में दोस्तों आपका क्या है? सोयाबीन स्टेट है, है ना। ये सोयाबीन का अनुसंधान केंद्र इंदौर में है, ठीक है। फिर आपसे पूछा जाता है कि एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन का कारखाना कहाँ पर है? तो एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन का कारखाना कहाँ पर है? उज्जैन में है, ठीक है, उज्जैन में। ये चीज भी आपको याद रखनी है, ठीक है। एशिया का सबसे बड़ा है इसलिए। और सोयाबीन अनुसंधान केंद्र इंदौर और सोयाबीन कारखाना उज्जैन, ठीक है, इसको याद रखेंगे। अब उज्जैन की जब बात आती है दोस्तों तो उज्जैन जो है ये क्षिप्रा नदी के किनारे स्थित है, क्षिप्रा नदी के किनारे, कौन सा? उज्जैन, ठीक है। अब ये क्षिप्रा नदी कहाँ से निकलती है? तो ये क्षिप्रा नदी को भी हमें याद रख लेना है कि सर ये काकरी वर्णी से निकलती है, काकरी वर्णी, ठीक है, काकरी वर्णी पहाड़ी से निकलती है। अब ये क्षिप्रा नदी किसकी सहायक नदी है? तो ये चंबल की सहायक नदी है, इसको भी याद रखेंगे हम। क्षिप्रा नदी चंबल की सहायक नदी है और क्षिप्रा नदी के किनारे कुंभ का मेला आयोजित किया जाता है, ठीक है, कुंभ का मेला, ये भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों और चलते हैं तो यहीं से जो क्षिप्रा नदी है ये काकरी वर्णी से निकलती है और ये चंबल की सहायक नदी है। और चंबल भी कहाँ से निकलती है? जाना पाव की पहाड़ी इंदौर से निकलती है, ठीक है। और चंबल मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। दूसरी सबसे बड़ी नदी कौन सी है? चंबल है। इसकी कुल लंबाई कितनी है? नौ सौ पैंसठ किलोमीटर है। ये चीज भी आपको याद रखनी है, नौ सौ पैंसठ किलोमीटर चंबल की, ठीक है। तो हमने देखा कि मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट कहा जाता है, सोया स्टेट भी कहा जाता है, ठीक है। फिर दोस्तों क्या कहा जाता है? इसे नदियों का मायका भी कहा जाता है, नदियों का मायका, ठीक है। लघु भारत भी इसे कहा जाता है। तो ये चीज भी आपको याद रखनी है दोस्तों, काय के बारे में? मध्य प्रदेश के बारे में। और मध्य प्रदेश को जो मध्य प्रदेश नाम दिया था वो किसने नाम दिया था? तो वो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया था, ठीक है। इसको भी आपको याद रख लेना है। और टाइगर स्टेट तो एमपी को कहा ही जाता है, ये चीज भी आपको याद रखनी, ठीक है दोस्तों। अगला है भारत में जैव विविधता अधिनियम कब लागू हुआ? जैव विविधता अधिनियम आपको बताना है।
ये कब लागू हुआ है? अधिनियम बना, ये आपके चार विकल्प हैं, 1972 में, उन्नीस सौ दो, ए, दो हज़ार दो में, 1980 या फिर 1973 में। तो आप चयन करेंगे। आपको दोस्तों क्या हो रहा होगा, जैव विविधता जब पूछा जाता है तो बोले सर जैव विविधता की जब बात आती है तो हमारे मन में सबसे पहले पश्चिमी घाट याद आ जाता है। भारत में एक क्वेश्चन आपका बनता है कि भारत में जैव विविधता के कितने हॉटस्पॉट क्षेत्र हैं, आप बता देते हो चार हॉटस्पॉट क्षेत्र हैं, ठीक है, बिल्कुल सही है, है ना। अब जैव विविधता का पहले हम देखें कि अधिनियम कब बना, तो ये 2002 में बना था। जैव विविधता अधिनियम कब बना था? 2002 में। अब देखो यहाँ पर 2002 में बना तो एक दो इसको निकाल लो और एक दो इसको निकाल लो, ठीक है। दो हमने ये निकाल लिए और दो हमने ये निकाल दिए, मिला दो इन दोनों को, यहाँ पर आपका हो जाएगा 22 मई, ठीक है, 22 मई, है ना। 22 मई को हम क्या मनाते हैं? जैव विविधता दिवस। और 2002, दो आगे कर दो इस दो को और दो जीरो ऐसे फिर रख दो, तो 22 मई को लिखो और दो जीरो बीच में रख दो, 2002 में आपका अधिनियम आ जाएगा, ठीक है। तो 2002 में अधिनियम बना, 22 मई को जैव विविधता दिवस मनाती है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। अब जैव विविधता का हॉट स्पॉट क्षेत्र अपना कौन सा है? पश्चिमी घाट है, ठीक है, पश्चिमी घाट, ये तो आपको पता चल गया पश्चिमी घाट है, है ना। अब ये पश्चिमी घाट दोस्तों कहाँ पर है? ये अपना केरल है, देखो ये अपना केरल है, केरल, ये ये जो क्षेत्र है ये ये पश्चिमी घाट कहलाता है ये। और यहीं पर अपना क्या है? साइलेंट वैली है, साइलेंट वैली। आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है, साइलेंट वैली कहाँ है या फिर शांत घाटी कहाँ पर है, ठीक है, शांत घाटी। तो शांत घाटी दोस्तों एक आंदोलन चला था, शांत घाटी आंदोलन या साइलेंट वैली, ये कहाँ पर है? केरल में है। ये तो कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, चूंकि पर्यावरण से संबंधित है तो आपको याद रख लेना है। और ये पश्चिमी घाट का हॉट स्पॉट क्षेत्र भी है। तो जैव विविधता के बारे में इतनी चीजें आपको याद रखनी है दोस्तों, ठीक है। और जैव विविधता के बारे में एक एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, जैसे मान के चलो कि ये आपकी इस प्रकार से पृथ्वी है, ठीक है, ये आपकी भूमध्य रेखा है दोस्तों, और ये आपका उत्तरी ध्रुव है और ये आपका दक्षिणी ध्रुव है, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तो जैव विविधता घटती है या बढ़ती है, है ना। <coughs> इस साइड आए या फिर उस साइड जाएं, किसी भी साइड जाएं, अगर भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाएंगे तो जैव विविधता क्या होगी? माइनस होगी। और ध्रुवों से अगर भूमध्य रेखा की ओर आएंगे तो क्या हो जाएगी? बढ़ेगी, जैव विविधता बढ़ेगी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन यहां से भी पूछा जाता है जो हमेशा, ठीक है। तो जैव विविधता के बारे में इतनी चीजें याद रखनी है। फिर आपसे पूछा जाता है मैती आंदोलन किस राज्य से संबंधित है? मैती, मैती आपको बताना है दोस्तों, ये किससे संबंधित है।
मैती आंदोलन किस राज्य से संबंधित है? लद्दाख, उत्तराखंड, कर्नाटक या फिर मध्य प्रदेश में। यानी कि प्रश्न क्रमांक छह का हमें चयन करना है। तो ये जो मैती आंदोलन शायद मैंने पढ़ाया था विस्तृत इसको, है ना? और इसमें क्या होता है मैती आंदोलन में कि जब शादी होती है, शादी होती है, दूल्हा और दुल्हन की शादी होती है, तो दूल्हे को क्या करना पड़ता है? दूल्हा को अपनी ससुराल में यानी कि दुल्हन के घर पर एक पौधा लगाना होता है। क्या लगाना होता है? पेड़, है ना, एक पौधा लगाना होता है और उसकी सुरक्षा भी करनी होती है। तो ये मैती आंदोलन से संबंधित है। अगर आपसे कभी पूछा जाए कि किस आंदोलन से संबंधित या फिर दूल्हा अपनी ससुराल में एक पौधा लगाता है, वो किस आंदोलन से संबंधित है, तो वो मैती आंदोलन से संबंधित है, ठीक है। और ये दोस्तों आपका उत्तराखंड से ही संबंधित है, उत्तराखंड से, यानी बी नंबर आपका सही हो जाएगा, ठीक है, बी नंबर। हाँ, मैती आंदोलन, मैती आंदोलन, चिपको आंदोलन, इनको याद रखेंगे, ठीक है। अब आपको बताना रेड क्रॉस का मुख्यालय कहां पर स्थित है दोस्तों। रेड क्रॉस, आपको पता है रेड क्रॉस का उद्देश्य क्या है? रेड क्रॉस का उद्देश्य है दोस्तों मानवीय जीवन, मानवीय जीवन एवं हेल्थ को सुरक्षित, है ना, हेल्थ को सुरक्षित रखना, ये रेड क्रॉस का क्या होता है, उद्देश्य है। और इसका मुख्यालय हमें पता होनी चाहिए। तो आपने देखा होगा इस प्रकार से रेड क्रॉस, है ना, ये रेड क्रॉस है। और रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ पर है? तो बिल्कुल सही है रिंकी जी, ये जिनेवा में है, है ना, स्विट्जरलैंड के जिनेवा में रेड क्रॉस का मुख्यालय है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? अठारह में हुई थी। तिरसठ कब हुई थी? अठारह में, इसको याद रखेंगे, रेड क्रॉस की स्थापना हुई। इसका मुख्यालय जिनेवा में है, ठीक है, स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। और इसका उद्देश्य है कि मानवीय जिंदगी को क्या करना, सुरक्षित रखना, हेल्थ को सुरक्षित रखना, ये रेड क्रॉस का मुख्यालय उद्देश्य होता है, इसको भी याद रखेंगे। अठारह इसका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है तो कब मनाया जाता है? प्रश्न क्रमांक आठ में हमें चयन करना है। विश्व वानिकी दिवस 22 मई को, 21 मार्च, 22 अप्रैल, 22 मार्च को कब मनाया जाता है दोस्तों? विश्व वानिकी दिवस। विश्व वानिकी दिवस का जो उद्देश्य है वो क्या है दोस्तों? उद्देश्य, उद्देश्य इसका होता है कि लोगों में वनों के प्रति जागरूकता, लोगों में वनों के प्रति जागरूकता लाना, यानी कि जैसे वनों को आग से बचाना, है ना, वनों को ना काटना, इस प्रकार से जागरूकता लाना ये विश्व वानिकी दिवस का प्रमुख उद्देश्य होता है। और ये दोस्तों कब मनाया जाता है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। रितु त्रिपाठी जी बिल्कुल सही है, 21 मार्च को मनाया जाता है। 21 मार्च को विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। 22 मार्च को विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है, आपको बिल्कुल सही है, ठीक है। 22 मई को जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। तो ये 22 वाला आंकड़ा सभी लोग याद रखेंगे, ठीक है, 22 वाला। अब दोस्तों ये जो 22 21 मार्च है, ये 21 मार्च को हम विश्व वानिकी दिवस मनाते हैं। और ये दोस्तों क्या यूएनईपी, यूएनईपी द्वारा मनाया जाता है, ये चीज भी आपको याद रख लेना है, ठीक है, यूएनईपी द्वारा। और ये दोस्तों यूएनईपी का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? नैरोबी, नैरोबी में है। ये चीज़ भी आपको याद रख लेनी है। और दोस्तों ये नैरोबी कहाँ पर है? केन्या में। केन्या की राजधानी नैरोबी में यूएनईपी की, यूएनईपी का मुख्यालय है, है ना। और विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च को मनाते हैं, ठीक है, जिसका उद्देश्य होता है कि वनों के प्रति लोगों में जागरूकता पैदा करना। विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस मनाया जाता है तो कब मनाया जाता है? विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस, ये हमें बताना है दोस्तों। तो ये संरक्षण दिवस आपको बताना है 7 अप्रैल, 5 जून, 16 सितंबर, 26 नवंबर। तो ये चीज भी आपको बतानी है। बिल्कुल सही Ritu ji, United Nation Environment Programme, बिल्कुल यूएनईपी का कभी-कभी शॉर्ट फुल फॉर्म भी पूछ लिया जाता है, तो फुल फॉर्म भी आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। अब विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस तो आपको पता ही है। बोले सर पर्यावरण दिवस हम मनाते हैं, देखो 9 का बी बता दिया अधिकांश लोगों ने, अभी भी बहुत सारे लोग कंफ्यूजन है। देखो विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून, विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून, जो लोग बी बता रहे हैं वो थोड़ा सा गौर से सुन लेंगे, है ना। विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून, है ना। विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस, संरक्षण दिवस 26 नवंबर, ठीक है। संरक्षण दिवस 26 नवंबर, विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून, इसको याद रखेंगे। यहाँ बहुत सारे लोग कंफ्यूज हैं और जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो गलत करके आते हैं। अब जिन्होंने बी बताया था वो अपना गलत नहीं करेंगे कभी। विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून, विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस 26 नवंबर को, ठीक है। और 7 अप्रैल को हम विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाते हैं, 16 सितंबर को हम विश्व ओजोन दिवस मनाते हैं। ये चीज सभी को पता है। दोस्तों आपको पता है कि 1972 में एक सम्मेलन हुआ था, पर्यावरण का प्रथम सम्मेलन हुआ था 1972 में, स्टॉकहोम सम्मेलन, स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था।
सभी को पता है स्टॉकहोम सम्मेलन कब हुआ था? 1972 में हुआ था, ठीक है। और ये पर्यावरण का प्रथम सम्मेलन था, पर्यावरण का ऐसा प्रथम सम्मेलन था जिसमें ये बात कही गई कि क्या पर्यावरण का संरक्षण होना चाहिए, ठीक है। तभी से ये 26 नवंबर को क्या मनाने लगे हम, विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस 26 नवंबर को, ठीक है। और ये 1972 में हुआ था, पर्यावरण का प्रथम सम्मेलन था ये स्टॉकहोम सम्मेलन, ये चीज भी आपको याद रख लेनी है, ठीक है। और ये 26 नवंबर आपको याद रखना है। फिर डॉल्फिन मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है तो किसे कहा जाता है? Dolphin man of India Kailash Sankhala को कहा जाता है, रविंद्र कुमार सिन्हा को कहा जाता है, सलीम अली या फिर डॉक्टर रामदेव मिश्रा को। तो ये चीज भी आपको याद रख लेना है, ठीक है। कैसे याद रखेंगे, ये यहाँ से क्वेश्चन भी आपको बनते हैं दोस्तों। और यहाँ जल्दी से कमेंट में लिखें सभी लोग उत्तर, आपका सही आंसर क्या हो जाएगा कि डॉल्फिन मैन ऑफ इंडिया है, डॉल्फिन मैन ऑफ इंडिया वो किसे कहा जाता है, किसे कहा जाता है? रविंद्र कुमार सिन्हा को, ठीक है। रविंद्र कुमार सिन्हा को डॉल्फिन मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। ये तो बी नंबर आपका बिल्कुल सही है, दीपा यादव जी, है ना, बी नंबर सही हो जाएगा। फिर एक क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों, भारतीय पारिस्थितिकी का जनक किसे कहा जाता है? भारतीय पारिस्थितिकी का जनक किसे कहा जाता है? तो आप बता देना डॉक्टर रामदेव मिश्रा को, ठीक है। भारतीय पारिस्थितिकी का जनक प्रोफेसर डॉक्टर रामदेव मिश्रा, ठीक है। रविंद्र कुमार सिन्हा को डॉल्फिन मैन ऑफ इंडिया। फिर डॉल्फिन मैन के बाद टाइगर मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है तो किसे कहा जाता है? कैलाश सांखला को, है ना। और वर्ल्ड मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है सलीम अली को। ये चारों क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे दोस्तों, है ना। चारों क्वेश्चन आपको तैयार रहना है इसके लिए, है ना। तो ये डॉल्फिन मैन और टाइगर मैन, भारतीय पारिस्थितिकी के जनक, इनको आप याद रखेंगे बहुत अच्छे से, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर हम आते हैं, स्टॉकहोम सम्मेलन कब हुआ था? स्टॉकहोम सम्मेलन तो आपको पता ही चल गया ये कब हुआ था, और आपको बिल्कुल पता है कि सर ये स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था 1972 में, ठीक है। और 1972 में हुआ तो ये प्रथम सम्मेलन था। अगर आपसे पूछा जाए कि पर्यावरण संरक्षण को लेकर के प्रथम सम्मेलन कौन सा सम्मेलन हुआ था या प्रथम सम्मेलन कौन सा है जो पर्यावरण संरक्षण को लेकर के हुआ था, है ना, तो वो यही सम्मेलन है 1972 का स्टॉकहोम सम्मेलन, इसको याद रखेंगे, ठीक है। 1972 में आपको पता है कि पृथ्वी, उन्नीस सौ बानवे में पृथ्वी सम्मेलन हुआ था, है ना। पृथ्वी सम्मेलन हुआ था रियो डी जेनेरियो में, रियो डी जेनेरियो में ये पृथ्वी सम्मेलन हुआ था उन्नीस सौ बानवे में। 1972 में स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था। तो इनको हम याद रखेंगे 1972, ठीक है, अब दोस्तों वियना समझौता 1985 संबंधित है तो किससे संबंधित है ये हमें बताना है। कार्बन उत्सर्जन से संबंधित है, वन संरक्षण से संबंधित है, भूकंप से संबंधित है, ओजोन परत से संबंधित है। वियना समझौता 1985 ये हमें बताना है। और यहाँ पर आपका वियना सम्मेलन बताना है दोस्तों, आपको भूकंप भी पढ़ना है, है ना, भूकंप भी पढ़ना है, वन संरक्षण से संबंधित क्वेश्चन भी आपके आएंगे, कार्बन उत्सर्जन से भी आएंगे, ओजोन परत से संबंधित भी आएंगे। तब आपका बिल्कुल सही आंसर होगा कि ये जो वियना समझौता हुआ था 1985 में, ये हुआ था दोस्तों ओजोन परत से संबंधित। ठीक है, ओजोन परत से संबंधित हुआ था वियना समझौता। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ओजोन परत से संबंधित है, है ना। वियना समझौता 1985 में ओजोन परत से संबंधित हुआ था। ओजोन परत 16 सितंबर को, ओजोन विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाते हैं, आपको पता होगा। ठीक है, ओजोन परत समताप मंडल में पाई जाती है। समताप मंडल में कौन सी परत पाई जाती है? ओजोन परत पाई जाती है। ओजोन परत नापने की जो इकाई है वो कौन सी इकाई है? डॉब्सन इकाई है, है ना। तो ये ओजोन परत के बारे में आपको याद रख लेना है दोस्तों, ठीक है, है ना। और ये 1985 में वियना समझौता ओजोन परत को लेकर के हुआ था। ठीक है, तो ये ओजोन परत याद रखेंगे। और बेल्ड घास का मैदान कहां पर स्थित है दोस्तों? बेल्ड मैंने आपको याद करवाया था, शायद ट्रिक भी बताई थी कि अगर बेल्ड आ जाए, है ना, बेल्ड आ जाए बेल्ड, तो मैंने याद करवाया था कि बेल्ड से बनेगा बेल्ट, बेल्ड से बनेगा बेल्ट। और बेल्ट आपको पता है बेल्ट कैसे मिल रहा था? फ्री का। बोले आ फ्री का और जा फ्री का, तो बेल्ट जो है आपको कैसा मिल रहा? फ्री का। बेल्ट मिल रहा फ्री का, सभी लोग ले लेना, है ना। और जो बेल्ट है ये दोस्तों कहाँ पर है? दक्षिण अफ्रीका में। ये घास का मैदान है बेल्ट, इसको याद रखेंगे, दक्षिण अफ्रीका में है। और दोस्तों अफ्रीका की जब बात आती है तो अफ्रीका में पता है सहारा मरुस्थल है, सहारा विश्व का सबसे बड़ा, है ना, कालाहारी मरुस्थल भी है, है ना। तो दक्षिण अफ्रीका के बारे में अपन को याद रखना है। ये यहाँ पर बेल्ट घास का मैदान है, है ना। और ये देखो ये दक्षिण अफ्रीका है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर है आपका कौन सा, कौन सा है दोस्तों आपका बेल्ड, बेल्ड यहीं पर है, ठीक है, इसको याद रखेंगे। फिर देखो हाथी परियोजना कहाँ से शुरू हुई थी? हाथी परियोजना, हाथी मेरा साथी, ये आपको बताना है। और आपको पता है दोस्तों कि एक क्वेश्चन पूछा जाता है सफेद हाथियों की भूमि, सफेद हाथियों की भूमि थाईलैंड है, है ना, थाईलैंड में पाई जाती है सफेद हाथी। और ये चीज भी याद रखनी है। और हाथी परियोजना की जो शुरुआत हुई थी वो कहाँ से हुई थी?
कहाँ से हुई थी? ये जल्दी से लिखें, उत्तराखंड से, राजस्थान से, मध्य प्रदेश से या फिर झारखंड से। हाथी परियोजना, और हाथी परियोजना में आपका बिल्कुल सही आंसर होगा दोस्तों कि ये हुई थी कहाँ से? झारखंड से, बिल्कुल सही है मीनू जी, ये झारखंड से हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है, बानवे, बान है ना, कब हुई थी? बानवे में, इसको याद रख लेना, ठीक है। झारखंड उन्नीस सौ बानवे से हाथी परियोजना प्रारंभ हुई। और झारखंड में दोस्तों बहुत सारी चीजें हैं जिनमें से एक माना जाता है नागपुर का पठार, है ना। अगर आपसे कभी पूछा जाए कि नागपुर का पठार कहाँ पर है तो ये झारखंड में पड़ता है, है ना। झारखंड में ही इसकी सर्वोच्च चोटी है कौन सी? पारसनाथ, ये भी आपको याद रख लेना, ठीक है। कभी अगर पूछा जाए कि नागपुर के पठार की सर्वोच्च चोटी कौन सी है तो उसका नाम है पारसनाथ, ठीक है। झारखंड में उन्नीस सौ बानवे से हाथी परियोजना शुरुआत हुई, ये चीज भी याद रख लेना। टाइगर प्रोजेक्ट अपना कहाँ से हुआ था? उत्तराखंड से। हाथी परियोजना झारखंड से, ठीक है। उत्तर को झार, उत्तर को झार, इस प्रकार से याद रखेंगे। ये उत्तराखंड में टाइगर और यहाँ से दोस्तों अपना हाथी परियोजना, ठीक है। अब बात राजस्थान की करें तो राजस्थान में दोस्तों आपको पता है कि केवलादेव पक्षी अभ्यारण्य भी है यहाँ पर, केवलादेव है ना। और यहाँ पर भरतपुर, भरतपुर है, भरतपुर है, भरतपुर, इसको भी याद रखेंगे। और दोस्तों यहाँ पर एक झील है, कौन सी झील है जो अपने भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, सांभर झील, सांभर झील है ना, ये राजस्थान में ही है, इसको भी अपन याद रखेंगे। अब मध्य प्रदेश की तो आपको पता ही है, बहुत सारी चीज़ें हैं मध्य प्रदेश में जिनको अपन अलग से बताएंगे, लेकिन सबसे बड़ी बात एक चीज़ है यहाँ पर कि यहाँ पर 2018 में एक राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया, पालपुर कूनो, पालपुर कूनो या कूनो राष्ट्रीय उद्यान 2018 में बनाया गया मध्य प्रदेश में, ये भी आपको याद रख लेना है। जहां पर टाइगर का प्रजनन, टाइगर प्रजनन जो आपके बंगाल के शेर हैं या एशियाई जो शेर होते हैं उनका प्रजनन केंद्र यहाँ पर खोला गया पालपुर कूनो में, इनको याद रखेंगे, ठीक है। तो ये झारखंड है। वन उत्पादकता केंद्र कहाँ स्थित है? वन उत्पादकता केंद्र ये कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड में है, झारखंड में है, राजस्थान में है या फिर मध्य प्रदेश में है। यानी कि प्रश्न क्रमांक 15 का हमें चयन करना है दोस्तों, ठीक है। और अब बिल्कुल अपन बहुत अच्छे से पढ़ेंगे पूरा। अपना क्या है कि अब बहुत टाइम है, परीक्षा की डेट कब आ रही इसका कोई निश्चित नहीं है, है ना। तो आराम से पढ़ो, आपको रिवीजन करना है बहुत अच्छे से। मैं टॉप 20 प्रश्न लाऊंगा और टॉप 20 में अपन पढ़ेंगे। थोड़ा सा मैं आज लेकर के आया हूँ, बोलने में भी दिक्कत जा रही है थोड़ी थोड़ी सी, है ना। वन उत्पादकता केंद्र कहाँ पर स्थित है, ये चीज आपको बतानी है। उत्तराखंड में है, झारखंड में है, राजस्थान में है या फिर मध्य प्रदेश में है। वन उत्पादकता केंद्र, तो ये भी कहाँ पर है दोस्तों? वन उत्पादकता केंद्र झारखंड में। कहाँ पर है? झारखंड, है ना। हम बोलते हैं ना झाड़, झाड़ इस प्रकार से याद रखेंगे। पेड़ जब बड़ा हो जाता है अपन बोलते हैं झाड़ हो गया, झाड़, है ना, झाड़ हो गया। या फिर वन के उत्पादों को झाड़, जैसे कोई इस प्रकार से वृक्ष लगा है, है ना, जैसे मान के चलो ये आम का वृक्ष है, अब इस प्रकार से आपके आम गिर रहे हैं, है ना, तो ये क्या है? वन के उत्पाद हैं बोले, और वन के उत्पाद को झाड़, वन के उत्पाद को झाड़, तो झाड़ से बनेगा झारखंड। तो ये वन उत्पाद केंद्र कहाँ पर है? झारखंड में है। हाथी परियोजना की शुरुआत कहाँ पर हुई? झारखंड से। नागपुर का पठार कहाँ पर है? झारखंड में, ठीक है। ये चीज सभी लोग याद रखेंगे, ठीक है। वन उत्पादकता केंद्र याद रखेंगे। और आपको पता है एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, कौन सा? पादप अनुसंधान केंद्र, पादप अनुसंधान केंद्र, है ना, इसको भी आपको याद रख लेना है। पादप अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है दोस्तों? लखनऊ में, है ना। पादप अनुसंधान केंद्र आपका लखनऊ में है, ये भी याद रखना है। और दोस्तों आपको पता है कि यहाँ पर लखनऊ में औषधि अनुसंधान केंद्र भी है। कौन सा है? औषधि अनुसंधान केंद्र भी लखनऊ है, पादप अनुसंधान केंद्र भी लखनऊ है, इनको याद रखेंगे, ठीक है। और वन उत्पादकता केंद्र कहाँ पर है? झारखंड में है, ठीक है। इनको सभी को याद करना है। अब अगला देखते हैं, एशियाई शेरों का घर कहा जाता है तो किसे कहा जाता है? प्रश्न क्रमांक 16 में एशियाई शेरों का घर बताना है दोस्तों, किसे कहा जाता है? जिम कार्बेट को। तो यहाँ पर उत्तर भी आपके सामने आ गया है। बोले सर एशियाई शेरों का जो घर कहा जाता है वो कहा जाता है आपके गिर राष्ट्रीय उद्यान को। गिर यानी बी नंबर आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। अब ये गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है दोस्तों? यहाँ पर बब्बर शेर पाए जाते हैं ना, और ये एशियाई शेरों का घर है गिर। तो ये गिर कहाँ पर है? गुजरात में है। कहाँ पर है? गुजरात, इसको याद रखेंगे, ठीक है। गुजरात में क्या है? कच्छ का रण है, एक कच्छ का रण है ना, जहां पर क्या पाए जाते हैं? जंगली गधे पाए जाते हैं, जंगली गधे कच्छ के रण में, है ना। और ये गिर गुजरात में है, इसको याद रखेंगे। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ पर है? तो ये एमपी में है, सभी को पता है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों याद रख लेना है कि कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, देखो सबसे पहले इसे दोस्तों भारत का पहला ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जिसे शुभंकर मिला है अपना, है ना, भूर सिंह शुभंकर इसे मिला है, ये भी याद रख लेना। मध्य प्रदेश का प्रथम टाइगर रिजर्व है, ठीक है। मध्य प्रदेश के मंडला जिला में स्थित है, ये भी याद रख लेना है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जो आपका क्या है, राष्ट्रीय उद्यान है, ये भी याद रख लेना। टाइगर प्रोजेक्ट भी सबसे पहले चलाया गया कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में, ठीक है। और दोस्तों एक आपने वो गाना सुना होगा कि कान्हा ने मारा मिस कॉल, राधा बोले हेलो हेलो, इस प्रकार से क्या आता था, है ना। तो हेलो हेलो से बनता है दोस्तों। यहाँ पर हालो घाटी भी है। कौन सी घाटी है? हालो घाटी। ये कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में हालो घाटी भी है और बंजर घाटी भी है, तो इनको भी अपन याद रखेंगे, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि मध्य प्रदेश में हालो घाटी कहाँ पर है या बंजर घाटी कहाँ पर है, तो ये कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में है, ठीक है। और यही मंडला में एक फैन अभ्यारण्य भी है। कौन सा? फैन अभ्यारण्य दोस्तों, फैन अभ्यारण्य मंडला में है, इसको भी याद रखेंगे, ठीक है। जिम कार्बेट तो आपको पता ही उत्तराखंड में, नंदन कानन उड़ीसा में है। तो इतनी चीजें आपको याद रख लेना है, ठीक है। अब दोस्तों आगे चलते हैं हम। आगे है काले वन पाए जाते हैं, तो कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों काले वन? अब बोले सर वन तो हरे होते हैं, ये काले वन कहाँ से आ गए? दोस्तों आपने देखा होगा कि वन कहीं-कहीं इतने घने होते हैं, इतने घने होते हैं कि वहां पर सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच पाता, है ना। सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंचता तो यहाँ पर हमेशा अंधेरा रहता है, अंधेरा रहता है, जिसके कारण इन वनों को, ये वन जो है वो काले काले दिखते हैं। क्या दिखते हैं? काले काले। तो इन्हें क्या कहा जाता है? काले वन कहा जाता है, ठीक है, काले वन कहा जाता है। और ये काले वन कहाँ पर पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं दोस्तों जर्मनी में। कहाँ पर? जर्मनी में पाए जाते हैं। ये चीज आपको याद रख लेना है। अगर काले वन आपको देखना है तो मनी रख लो बहुत सारी, है ना, मनी रख लो, फिर अपन चलें जर्मनी, मनी रखो फिर जर्मनी चलें और यहाँ पर काले वन देखें, ठीक है। तो काले वन कहाँ पर हैं? जर्मनी में है। आपने दोस्तों अमेजन के जंगल नाम सुना होगा, जहाँ पर अमेजन नदी है, सबसे चौड़ी नदी भी मानी जाती है, है ना। अमेजन में दोस्तों बहुत ऐसे घने जंगल होते हैं, घने जंगल होते हैं जहाँ पर सूरज की रोशनी तक नहीं पहुंच पाती, है ना। लेकिन ये जो काले वन है वो कहाँ पाए जाते हैं? जर्मनी में। ये चीज़ आपको याद रखनी है, है ना। और ये देखो, ये हैं दोस्तों, इसको थोड़ा सा देख लो आप अच्छे से। ये चित्र के माध्यम से आप देखो कितने घने हैं, ये पूरे देखो, ये इतने घने हैं कि अप, अपन ने पढ़ा है ना कि सतपुड़ा के घने जंगल ऊंगते अनमने जंगल, है ना, हवा ना धस सको तो धसो इनमें, हवा ना धसती। इस प्रकार से क्या है, ये देखो बहुत घने हैं, इसलिए इन्हें काले, ये काले काले देखते हैं, काले काले। और ये कहाँ पर हैं? जर्मनी में है। ये चीज भी याद रख लेनी है, ठीक है। काले जंगल कहाँ पर है? जर्मनी, इसको याद रखेंगे, ठीक है। अब देखो हरा सोना की उपमा दी जाती है तो किसे दी जाती है? प्रश्न क्रमांक 18 में पर्वत को दी जाती है, है ना, मोती को दी जाती है, वन को दी जाती है, या फिर सोना को दी जाती है। तो हरा सोना की उपमा दी जाती है, किसे दी जाती है? संध्या जी, अंजना जी, किसी दी जाती है?
तो आपको पता है हरा सोना कहा जाता है वन को। वन को ये हरे सोने हैं दोस्तों, जिससे व्यक्ति की जिंदगी है ना, जीव जंतु, जितने भी जीव जंतु हैं वो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से वनों पर ही निर्भर हैं, यानी कि वन ही क्या है, जीवन है। दोस्तों अगर वर्षा भी होती है, जल भी हमें प्राप्त होता है तो हमें वनों के माध्यम से होता है, ठीक है। तो वनों के माध्यम से वन पर ही हम पूर्णतः निर्भर हैं, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से, है ना। तो ये वनों को क्या दी जाती है, हरा हरा सोना की क्या दी जाती है, उपमा दी जाती है। इसको भी हम याद रखेंगे, ठीक है, वन, है ना। और वन अनुसंधान केंद्र तो हमने पढ़ ही लिया था कि ये दोस्तों देहरादून में है और हमारे मध्य प्रदेश के कहाँ पर है, जबलपुर में है। ये भी अपन को याद रख लेना। मध्य और यहाँ पर वन अनुसंधान केंद्र जबलपुर में है, लेकिन अगर वन प्रबंध संस्थान की बात आए तो वन प्रबंध संस्थान अपना कहाँ पर है, भोपाल में है। वन प्रबंध संस्थान भोपाल और वन अनुसंधान केंद्र जबलपुर, ठीक है, इसको याद रखेंगे। अब दोस्तों अगला अपन देखें कि वन किस सूची का विषय है। वन, वन आपने पढ़ी होंगी समवर्ती सूची, राज्य सूची, है ना, ये सूची आपने पढ़ी है कि नहीं पढ़ी? पढ़ी है संघ सूची। तो आपको बताना है कि ये जो वन है वो किस सूची का विषय माने जाते हैं, राज्य सूची का, अपशिष्ट सूची, समवर्ती सूची या फिर संघ सूची का। सभी लोग लाइक जरूर कर देना दोस्तों। प्रश्न क्रमांक 19 में हमें चयन करना है, वन किस सूची का विषय माने जाते हैं। और आपने बिल्कुल अच्छा चयन किया है कि सर ये जो वन है वो समवर्ती सूची के, किसके, समवर्ती, है ना। अब आपको पता है कि सर ये जो वन है ये तापमान को कैसा रखते हैं, तापमान को सम रखते हैं, समान रखते हैं। क्या रखते हैं, सम, सम रखते हैं। वन तापमान को सम रखते हैं, है ना, सम रखते हैं, इसलिए समवर्ती सूची में रखे गए हैं, है ना। वन तापमान को सम रखते हैं इसलिए इन्हें समवर्ती सूची में रखा गया है। इस प्रकार से आप याद कर लेना थोड़ा सा। अब इतना तो आपको पता ही है, कॉमन है कि जो वन है वो तापमान को सम रखते हैं, इतनी चीज आपको पता है। सम से आपका हो जाएगा कि सम से बना समवर्ती सूची, इसलिए इन्हें समवर्ती सूची में रखा गया है, ठीक है। इसको याद रखेंगे, हो सकता है क्वेश्चन पूछा जाए। भारतीय वन्य जीव अनुसंधान संस्थान कहां पर, वन्य जीव, वन्य जीव पूछा गया दोस्तों तो आपको बताना है, भोपाल में है, देहरादून में है, कोलकाता या फिर नागपुर में है, भारतीय वन्य जीव अनुसंधान केंद्र। तो आपको पता है दोस्तों कि हमने पढ़ा था कि सर वन प्रबंध संस्थान तो भोपाल में है, आपदा प्रबंध संस्थान और वन प्रबंध संस्थान, दो क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं कि वन प्रबंध संस्थान कहाँ पर है, भोपाल, वन प्रबंध संस्थान भोपाल और आपदा प्रबंध संस्थान भोपाल, है ना। वन्य जीव अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? तो ये देहरादून में है, ठीक है। पर्यावरण अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? नागपुर में है पर्यावरण, ठीक है। इनको भी हमें याद रखना है। और ये आपका देहरादून है जो उत्तराखंड की राजधानी है, उत्तराखंड की, ठीक है। इसको याद रखेंगे उत्तराखंड के बारे में। यहाँ पर दोस्तों पता है फूलों की घाटी भी उत्तराखंड में है, फूलों की घाटी भी है। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान भी यहीं पर है, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान है ना, कहाँ पर? उत्तराखंड में, इनको याद रखेंगे, ठीक है। अब दोस्तों एक प्रश्न है जो आपका लास्ट प्रश्न है, चैलेंज प्रश्न है, केंद्रीय पक्षी शोध संस्थान कहाँ पर स्थित है? केंद्रीय पक्षी शोध संस्थान ये कहाँ पर स्थित है? देहरादून में है, बरेली में है, भोपाल में है या फिर नागपुर में है? यानी कि प्रश्न क्रमांक आपका 21 है और 21 में उत्तर आपको ही कमेंट में लिखना है। इसके बाद सभी लोग लाइक करेंगे। आज हमने दोस्तों 20 प्रश्न के माध्यम से लगभग यहाँ पर 100 प्रश्नों पर चर्चा की होगी, 100 प्रश्नों पर चर्चा की होगी और वो प्रश्न जो आपके एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं उन प्रश्नों पर आज हमने चर्चा की है, ठीक है। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर देंगे। जो भी साथी टेलीग्राम ग्रुप में नहीं जुड़े हैं वो टेलीग्राम ग्रुप की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है, तो वो डिस्क्रिप्शन में अवश्य टेलीग्राम में जुड़ जाएं, ठीक है। और केंद्रीय पक्षी शोध संस्थान ये कहाँ पर स्थित है ये आपको ही बताना है, ठीक है। सभी लोग बताएंगे दोस्तों, और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करेंगे, ठीक है। महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चीज़ों पर आज हमने चर्चा की है, है ना। और इसी प्रकार से अब अपनी जो क्लास होगी बिल्कुल एक एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा, है ना। अभी तक मैं क्या था कि आप लोगों को एग्जाम की दृष्टि से जल्दबाजी में फटाफट से फटाफट से रिवीजन करते जाओ, रिवीजन करते जाओ, वो सारी चीज़ें बताता जाता था जल्दी जल्दी, लेकिन अब बहुत अच्छे से पढ़ना है। एक एक चीज़ आपको बताऊंगा, जहां ट्रिक निकलेगी ट्रिक से आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। तो वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करेंगे। और दोस्तों फटाफट से आशुतोष मिश्रा जी, टीना जी, मिस ललिता, किशन जी, है ना, आर सिंह जी, रुचि जी, लोकेश जी, दीपा जी, राज ठाकुर जी। दोस्तों आज थोड़ा सा मुझे लगा कि आज वीडियो चालू करें, है ना। थोड़ा सा मेरा जो स्वास्थ्य था वो आज सही हुआ, इसलिए मैं वीडियो भी लेकर के आया। नेक्स्ट वीडियो भी अपन देखते हैं। आज तो वैसे अब कोई ऐसा वीडियो नहीं लेंगे आज, ठीक है। MPTET का एग्जाम जब भी हो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं, आप लोग तो तैयारी करते रहो मस्ती से, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। मनीषा, किशन जी, मनोज कुमार जी, अमरीश जी, ठीक है।
पूनम, राम, रिंकी पाल जी और भीकम जी, रितु, उर्मिला, रुचि श्रीवास्तव जी, ठीक है। टाइम अपना सात बजे ही रहता है, हमेशा पर्यावरण का टाइम सात बजे ही रहता है, ठीक है। आज हिंदी की क्लास आज आठ बजे नहीं ले रहे, क्या है कि ए, वो एक दिन क्या हो गया, ज़्यादा क्लासें होगी, है ना, तो गला जो है ना वो छिल गया। अब गला छिला है तो थोड़ा सा बोलने में भी दिक्कत होती है, है ना। तो अपन कंटिन्यू करेंगे थोड़ा सा और अपन क्या हो जाए स्ट्रांग, ठीक है। रितु त्रिपाठी, उर्मिला जी, आशुतोष ज्योति जी, उमंग जी, राज ठाकुर जी, है ना, रूपवती और अरविंद जी, दीपक कुमार जी, भीकम घोसी जी, सभी लोग सब्सक्राइब कर लेना। और नीचे दोस्तों डिस्क्रिप्शन में जो भी टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है टेलीग्राम ग्रुप की, जहां पर आपको लिंक पहुंच जाती है तो आप लिंक से जुड़ जाते हैं, है ना, ठीक है। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। जय हिंद।